हेलो दोस्तों, ज़ीरो लैब में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग ये एक Digital Wall Clock जो है इसे repair करना सीखेंगे। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा, इसमें इस साइड में दो ये सेल लगे, ये बैकअप बैटरीज हैं। यहाँ पर कुछ पुश बटन्स हैं जिससे हम इसकी सेटिंग जो है उसको एडजस्ट कर सकते हैं। अच्छा, ये जो wall clock है ये एसी मेंस से ऑपरेट होती है। यहाँ पर इसके प्लग द्वारा हम इसे एसी मेंस की सप्लाई के साथ जोड़ने वाले हैं। पावर मॉनिटर में आप वोल्टेज जो है वो देख पाएंगे, कोई वोल्टेज शो नहीं कर रहा है। साथ ही इसकी डिस्प्ले जो है वो भी वर्क नहीं कर रही है। तो यहाँ पर ये जो Digital Wall Clock है ये बिल्कुल डेड है। तो ऐसी स्थिति में अब हम इसे कैसे repair कर सकते हैं, चलिए ये सीखते हैं। तो यहाँ पे बैक साइड में आपको काफ़ी सारे स्क्रू जो हैं ये लगे हुए दिख रहे हैं और इन स्क्रूज को हमें अनस्क्रू करना होगा। तो यहाँ पर मैं ये सभी जो स्क्रू हैं इन्हें अनस्क्रू कर लेता हूँ, जिसके बाद हम इसके अंदर के जो पार्ट्स हैं उन्हें देख पाएंगे। तो यहाँ पर मैंने सारे स्क्रू जो हैं इन्हें अनस्क्रू कर लिया है। चलिए अब हम इसे ओपन करते हैं। तो यहाँ पर इस तरह से मैं इसे पलट के रख लेता हूँ। चूँकि हमने इसके स्क्रू जो है उन्हें निकाल दिया है तो ये ऊपर साइड की हाउसिंग जो है ये हम आसानी से अब निकाल सकते हैं। चलिए मैं इसे साइड में रख देता हूँ। और यहाँ पर आप देखेंगे इसमें ऊपर टेम्पर्ड ग्लास जो है टेप की सहायता से अटैच है। तो ये जो टेप है ये टेप हमें हटाना होगा, तभी हम ये ऊपर का ग्लास जो है इसे निकाल पाएंगे। तो यहाँ पर मैं इस टेप को जल्दी से निकाल देता हूँ और इसके बाद हम ये जो ऊपर साइड का ग्लास है इसे निकाल पाएंगे। तो यहाँ पर मैं अब इस तरह से ये ऊपर साइड का ग्लास जो है इसे निकाल रहा हूँ और ये ग्लास जो है निकल चुका है। यहाँ पर आप देखेंगे इसमें रेड ट्रांसपेरेंट पीवीसी जो है ये लगी हुई है। चलिए मैं इसे अलग रख देता हूँ। और यहाँ पर आप देख पाएंगे जो wall clock है वो कुछ इस तरह से अंदर दिखती है। यहाँ पर आप देख पाएंगे इस wall clock में सेवन सेगमेंट एलईडी डिस्प्ले जो है ये लगी हुई है। यहाँ पर काफ़ी सारे इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट जो है इस सर्किट बोर्ड में लगे हैं, जिनमें मुख्यतः कुछ रेजिस्टेंस और ट्रांजिस्टर का प्रयोग किया गया है। यहाँ पर एक छोटा सा सर्किट बोर्ड मेन बोर्ड पे माउंट है। मैं कैमरे को जूम करके आपको दिखा देता हूँ। ये इसका clock चिप मॉड्यूल है। चूँकि ये wall clock एसी मेंस की सप्लाई से चलती है, लेकिन बैकअप के लिए यहाँ पर थ्री बोल्ट का एक कनेक्टर जो है लगा है, जिससे सेल द्वारा इस पर थ्री बोल्ट बैकअप के लिए दिया जाता है। यहाँ पर कुछ पीएनपी ट्रांजिस्टर जो है इनका उपयोग करके एलईडी डिस्प्ले को ग्लो कराया जाता है। ये S eighty five fifty transistor है और यहाँ पर भी आप देख पाएंगे ये भी S eighty five fifty P N P transistor है। तो यहाँ पर इस तरह के इसमें काफ़ी सारे कंपोनेंट लगे हुए हैं। इसके अलावा आप देखेंगे इसमें क्रिस्टल ऑसिलेटर भी एक लगा हुआ है, जो कि जो wall clock है उसके लिए मुख्य कंपोनेंट है। तो यहाँ पर ये जो wall clock है ये एसी मेन से चूँकि ऑपरेट होती है, लेकिन यहाँ पर अगर हमारी एसी मेंस की सप्लाई पावर कट हो जाती है, ऐसी स्थिति में ये जो सेल है इनसे इस wall clock को बैकअप जो है वो मिलता रहता है।
यहाँ पर इसका ये मेन एस एम पी एस है जिससे एसी मेन से 5 वोल्ट डीसी बनाई जाती है। इस प्लग को जब हम एसी मेन्स पे प्लग करते हैं, ऐसी स्थिति में ये जो सप्लाई बोर्ड है ये 5 वोल्ट हमारे इस मेन बोर्ड को यहाँ पर इस कनेक्टर द्वारा देता है। तो यहाँ पर सबसे पहले इसका एस एम पी एस जो है उसे हमें बाहर निकालना होगा। इसमें दो स्क्रू लगे हैं जिन्हें हम अनस्क्रू कर देते हैं, जिसके बाद हम इसका एस एम पी एस जो है उसे बाहर कर पाएंगे। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं इसका जो एस एम पी एस है वो हमने बाहर निकाल लिया है और यहाँ पर इसके द्वारा ही हमारे जो wall clock है इसके मेन बोर्ड को सप्लाई दी जाती है। और यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा, इसको मैं थोड़ा सा पलट के आपको दिखाता हूँ। इसमें दोनों साइड में कंपोनेंट जो हैं वो लगे हुए हैं और ये कनेक्टर जो है हम इसे रिमूव कर देते हैं। और यहाँ पर आप देख पाएंगे कि ये इसका एस एम पी एस है जो कि 5 वोल्ट आउटपुट करता है। यहाँ से इनपुट ए सी मेंस होता है और इस साइड से हमें 5 वोल्ट जो है वो हमारे wall clock के पोर्ट पे हम यहाँ से देते हैं। तो सबसे पहले हमें मैनुअली ही कंपोनेंट देखने होते हैं। इसमें एक एम ओ वी यानी वी डी आर लगा हुआ है, साथ ही इसमें एक फ्यूजेबल रेजिस्टेंस यहाँ पर लगी हुई है और इसके अलावा भी काफ़ी सारे कंपोनेंट्स लगे हुए हैं। तो मुख्यतः सबसे पहले हमें इसकी मेन लीड को टेस्ट करना होता है, मेन लीड सही है या नहीं है। तो यहाँ पर हम इसका प्लग जो है इसे पावर मॉनिटर पर लगाते हैं और अपने मल्टीमीटर को एसी वोल्टेज सेक्शन में सिलेक्ट करके मैं बैकलाइट जो है उसे ऑन करके यहाँ पर एसी मेंस टेस्ट करूँगा, क्या हमें वोल्टेज जो है वो मिल रहा है। तो यहाँ पर 240 वोल्ट हमें एसी मिल रहा है। इसका मतलब इसकी जो मेन लीड है वो बिल्कुल सही है। अब हमें इसका जो एस एम पी एस सर्किट है इससे देखना होगा। तो इसमें सभी कंपोनेंट जो है उन्हें आप पहले मैनुअली ही देखेंगे। तो मैं इसकी लीड जो है इसको थोड़ा सा बाहर कर लेता हूँ जिससे कि मैं आपको सही से दिखा सकूँ। इसका एस एम पी एस जो है उसमें लगे हुए कंपोनेंट आप यहाँ पर देख पाएंगे। मुझे यहाँ पर इसका एम ओ वी जो है ये ब्लैक हो गया है, ऐसा दिख रहा है। तो ब्लैक होने का मतलब ये शॉर्ट हुआ है। यहाँ पर फ्यूजेबल रेजिस्टेंस भी कुछ जली सी दिख रही है। चलिए हम इन दोनों कंपोनेंट को पहले मल्टीमीटर से टेस्ट करते हैं। मल्टीमीटर को मैं बजर मोड में लगा लेता हूँ और बैकलाइट जो है उससे भी हमें ऑन करना है, जिसके बाद हम यहाँ पर इन दोनों कंपोनेंट की टेस्टिंग जो है करेंगे। तो बजर मोड या कंटिन्यूटी आप कह सकते हैं में हम पहले रेजिस्टेंस की टेस्टिंग कर रहे हैं। यहाँ पर आप देखेंगे रेजिस्टेंस ओपन हो चुकी है, यानी ये कोई वैल्यू नहीं बता रही है। एम ओ वी को हम टेस्ट करते हैं तो एम ओ वी भी ओपन हमें दिखा रहा है। अच्छा, एम ओ वी शॉर्ट भी हो सकता है और ओपन भी हो सकता है। अगर सही है तब भी ओपन होता है और शॉर्ट होने के बाद भी कई बार ओपन हो जाता है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम इसकी फ्यूजिबल रेजिस्टेंस जो है उससे निकालेंगे। तो यहाँ पर इस तरह के जो सर्किट बोर्ड होते हैं इनमें फ्यूजिबल रेजिस्टेंस जो है उसकी वैल्यू वन ओम से लेके टेन ओम तक की हाफ वाट या वन वाट आप इसमें लगा सकते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं मैंने इसकी जो फ्यूजिबल रेजिस्टेंस है उसे निकाल दिया है।
अब हम इसका एमओवी जो है उससे निकालेंगे। तो यहाँ पर सर्किट बोर्ड जो होते हैं इस तरह के, इसमें जो एमओवी लगता है वो ज़ीरो सेवन डी का ही लगता है और आप फाइव वन वन के या फाइव सिक्स वन के का इसमें एमओवी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे एमओवी इसका जला हुआ हमें दिख रहा है, ये हीट हुआ है, हीट होने के बाद ये ब्लैक हो गया है। और यहाँ पर इसकी जो फ्यूजेबल रेजिस्टेंस है इसमें भी हमें दिख रहा है कि ये जल चुकी है, एक स्पॉट हमें दिख रहा है। तो अंदर वायर होता है और वो वायर जो है वो जल जाता है, ऐसी स्थिति में फ्यूज रेजिस्टेंस ओपन हो जाती है। तो ये जो सर्किट बोर्ड है इसमें अब हम नया एमओवी और फ्यूजेबल रेजिस्टेंस जो है उससे लगाने वाले हैं। एमओवी आप देख पाएंगे फाइव वन वन के सेवन डी का मैं यूज़ कर रहा हूँ और इसके अलावा फ्यूज़ रेजिस्टेंस जो है वो one point two ohm half watt की मेरे पास है, जिसे मैं इस एस एम पी एस में लगाने वाला हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले हम इसमें फ्यूजेबल रेजिस्टेंस जो है उससे लगाएंगे। तो इसकी लेग्स जो है उन्हें हम थोड़ा सा कट कर लेते हैं, जिससे हमें लगाने में आसानी रहेगी। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि Electronics Repairing Spare Parts अगर आप ख़रीदना चाहते हैं तो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक WhatsApp Catalog Link जो है उसे दिया हुआ है। आप वहां पर जाकर काफ़ी सारे इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट जो है उन्हें देख पाएंगे और अपनी ज़रूरत के हिसाब से उन्हें परचेस कर पाएंगे। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, मैंने फ्यूजेबल रेजिस्टेंस जो है उससे लगा दिया है और अब हम ये एमओवी जो है यहाँ पर इस सर्किट बोर्ड में लगाएंगे। तो यहाँ पर एमओवी जो है ये हमें हाई वोल्टेज में प्रोटेक्शन देता है। ये जब हाई वोल्टेज आता है ऐसी स्थिति में शॉर्ट हो जाता है और चूंकि फ्यूजेबल रेजिस्टेंस सीरीज़ में लगी है ऐसी स्थिति में शॉर्ट होने पे फ्यूजेबल रेजिस्टेंस जो है वो ओपन हो जाती है, तो हमारा जो सर्किट है वो हाई वोल्टेज में प्रोटेक्ट हो जाता है। यहाँ पर एमओवी की वैल्यू जो है उसे कैसे फाइंड करते हैं पे मैंने एक डिटेल में वीडियो बनाया है। आई बटन में आपको उस वीडियो का लिंक जो है वो मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख पाएंगे मैंने एमओवी जो है इसमें सही से लगा दिया है, इसकी एक्स्ट्रा लेग्स हम कट कर देते हैं। यहाँ पर सर्किट बोर्ड में कंपोनेंट जब भी आप रिप्लेस करें तो सोल्डरिंग जो है वो सही ढंग से आपके द्वारा की गई हो, इस चीज़ को आप पहले श्योर हो जाएं। और इसके अलावा आपको ये भी चेक कर लेना कि कहीं पे शॉर्टिंग वगैरह तो नहीं हो रही है। यहाँ पर आप देख पाएंगे मैंने इस सर्किट बोर्ड में जो कंपोनेंट लगाए थे उनको मैं सही से फिर से एक बार सोल्डरिंग जो है उससे रिफ्रेश कर रहा हूँ। और अब हम इस सर्किट को टेस्ट करते हैं। यहाँ पर मैं इसे इस तरह से कनेक्टर में लगा देता हूँ, जिसके बाद हम जो इसका प्लग है उसे पावर मॉनिटर में लगाएंगे। और यहाँ पर आप देख पाएंगे ये wall clock जो है अब ठीक हो चुकी है। इसका एस एम पी एस ख़राब था, हाई वोल्टेज में ये एस एम पी एस जो है ख़राब हो गया था। तो इस तरह से आप wall clock जो है उसे आसानी से repair कर सकते हैं। तो अगर आप भी Electronics Repairing कंपोनेंट जो है इनको परचेस करना चाहते हैं तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक करिए, वहां पर मैंने WhatsApp Catalog मेंशन की है। और इस तरह से हमने ये जो wall clock का एस एम पी एस है इसे बड़ी आसानी से repair कर दिया है। तो उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, have a nice day.